हेलो एवरीवन, मेरा नाम सिमरन सोंधी है और आज हम समझेंगे Gujarat के फैब्रिक रेजिस्ट टेक्सटाइल को। इन सब में बिंदु पैटर्न होता है जिसे बंधेज कहते हैं। ये चार टेक्सटाइल्स होते हैं, Garchola chandrokhani, खुम्बी और आबा। परिचय। ऐसा माना जाता है कि सिंध, जो आज पाकिस्तान में है, वह बांधनी कार्य का एक वास्तविक महत्वपूर्ण केंद्र था। सिंध में यह कला धीरे धीरे विकसित हुई व कच्छ व सौराष्ट्र में फैली। Gujarat में बांधनी बनाने वाले पारंपरिक रूप से दो समुदाय थे, हिंदू खत्री और मुस्लिम खत्री। सभी खत्री पारंपरिक रूप से इसी कला में शामिल थे और अपनी छपाई व रंगाई के लिए जाने जाते थे। वह सूती व ऊनी कपड़ों की बुनाई भी करते थे। इन्हें इन्हें शासकों व बड़े स्तर पर लोगों द्वारा संरक्षण दिया गया, इसी कारण इसका विकास हुआ। यह काला यह कला कारीगरों के साथ Gujarat के जामनगर आई। जब सौ साल पहले इस नगर को खोजा गया। Gujarat में हर समुदाय की बांधनी बनाने के रंग पैटर्न रचना अलग अलग है। Gujarat के कच्छ व मांडवी जिले में उत्कृष्ट बांधनी कलाकार हैं जो आज भी कपास, रेशम व ऊन के स्थानीय समुदायों के लिए पारंपरिक पैटर्न में जटिल डिज़ाइन बनाते हैं। बांधनी की सबसे बड़ी कार्यशाला सौराष्ट्र मुख्य रूप से जामनगर, राजकोट, पोरबंदर, मोरबी में व वधवान सुरेंद्र नगर जिले में है। Gujarat में बांधनी अत्यधिक प्रसिद्ध है और आज भी Gujarat में बड़ी संख्या में बनाया जाता है। मुख्य उत्पादन केंद्र हैं सौराष्ट्र और कच्छ हैं। घरचोला। घरचोला का मुख्य केंद्र सौराष्ट्र है व सौराष्ट्र की संपूर्ण परंपरा को घरचोला में व्यक्त किया जा सकता है। पारंपरिक घरचोला मुख्य रूप से पीले और लाल रंग का होता था। वह यह रंग खुशी व उत्सव को दर्शाते हैं। यह पारंपरिक रूप से बांधनी विवाह की ओढ़नी होती है जो सूती की बनी होती है। यह गुजराती हिंदू दुल्हन का वो उपहार स्वरूप दी जाती है। इसमें उत्कृष्ट सूती के सूती यानी मलमल के सोने की ब्रॉकेट से बनी हुई धारियों से दो भाग में बांटा जाता है या सोने के चौकोर खानों का वस्त्र पोरबंदर व सौराष्ट्र बनाया जाता है, पर अब यह वस्त्र सिल्क में भी बनाया जाता है। इसमें दो मुख्य डिज़ाइनों का उपयोग किया जाता है। पहला है कि बार बाग यानी कि ट्वेल्व मोटिव्स, दूसरा बावन बाग यानी कि फिफ्टी टू मोटिव। घरचोला में वर्गों के अनुसार वर्णन किया जाता है, वह डिज़ाइन इन वर्गों से ही बनाया जाता है। अधिक महंगे घरचोला में जरी के वर्ग पहले बुन बुने जाते हैं, फिर कपड़े को रंगा जाता है। इस प्रकार की साड़ी को जरी चौक घरचोला कहते हैं। राजपूत महिलाओं व अन्य धनी समुदायों के द्वारा पहना जाता है। सामान्यतः घर घरचोला में पृष्ठभूमि मंद लाल, गहरा पीला रंग या हरा रंग होता है। शुरुआती दिनों में चार विशेष प्रकार के घरचोला सौराष्ट्र में बनाए जाते हैं। क्षत्रिय जाति के राजपूतों के लिए घरचोला, इसमें अम्बजर यानी कि आम का पेड़ या शिकार भी कह, कह शिकारा भी कहते हैं। इसे पूरी पृष्ठभूमि को आम के पत्तों की टहनियों से भरा जाता था, जिसमें एक या दो गोले रस रास के होते थे। वैष्णव के लिए घरचोला, इसके पैटर्न में बिंदु बहुत पास होते हैं या ढाई इंच या इससे बड़े वर्गों में बंद होते हैं। डिज़ाइन में पीपल का पत्ता, कमल का फूल, क्रोंच या शामिल किया जाता है। राबड़ी या शूद्र समाओं के महिलाओं के लिए घरचोला। इसका डिज़ाइन ज़्यादा जटिल नहीं होता था। इसमें साड़ी का मुख्य भाग सफ़ेद या लाल बिंदुओं से बने जिगजैग पैटर्न से बना होता था। सौराष्ट्र के मुसलमानों के लिए घरचोला या उनके लिए जो बांधनी प्रक्रिया से बनी ओढ़नी पहनते थे। इसके बॉर्डर डिज़ाइन के में मुख्य रूप से कैरी, कोच, शैल व गोले होते थे। ये हम फ़ोटो देख सकते हैं। हाथी मोटिव है, इसमें फ्लावर्स हैं, इसमें रास मंडल है और इसमें ये स्क्वायर से मोटिव है। नेक्स्ट है चंद्रोखनी। खत्री मुस्लिम समुदाय द्वारा भी टाई डाई वस्त्र पहने जाते थे। इनकी सजावटी, सजावट पूर्ण रूप से ज्यामितीय होती है, जिसमें कोई सजावट नहीं होती। यहाँ तक कि मोर, हाथी या नृत्य करती हुई लड़कियाँ भी नहीं होती। खत्री ओढ़नी में एक आसान आधारभूत डिज़ाइन होता है, जिसके मध्य में एक तमगे जैसे आकृति होती है, जिसके चारों ओर छोटे छोटे मध्य आकृति से मिलते जुलते गोलाकार डिज़ाइन होते हैं। इसमें चौड़ा बॉर्डर होता है। कभी कभी तो बॉर्डर इतना चौड़ा होता है कि पृष्ठभूमि से भी बड़ा हो जाता है। ये सामान्यतः लाल व काले रंग के मिश्रण में ही में है, जैसे चंद्रोखनी कहते हैं। इसमें फूल बेल, कंगूरी, नाग बेल आदि डिज़ाइन भी बनाए जाते हैं। ये हैं चंद्रोखला की पिक्चर्स, चंद्रोखनी की। आबा, मुस्लिम आबा नाम एक कुर्ता पहनते हैं, आबा नाम का एक कुर्ता पहनते हैं जो लंबा पूरी बाहों वाला व एक स्ट्रेट कट कुर्ता होता है जिसका गला गोल होता है। यह भी लाल व काले रंग में होता है व कभी-कभी पीले रंग से भी बनाया जाता है। खोम्बी, ये भी ओढ़नी का प्रकार है। खत्री समुदाय में खोम्बी, खोमलोम्बी नाम के वस्त्र बच्चों द्वारा पहने जाते हैं। Thank you for listening. I hope आपको ये समझ आया हो।